हाय गाइस, I hope आप सब ठीक होंगे। एक और नया वीडियो लेकर आपके लिए आ गया हूँ। दोस्तों 3-3.5 साल पहले सैमसंग कंपनी को अगर कोई ब्रांड सीधी टक्कर दे सकती थी तो वो थी Gionee। लेकिन दोस्तों बाद में वीवो और ओप्पो कंपनी भारतीय मार्केट में आई। उसके बाद दोस्तों Xiaomi और Realme company भी भारतीय मार्केट में आई, जिससे दोस्तों Gionee company पूरी तरीके से इंडियन मार्केट से आउट हो गई। लेकिन दोस्तों पिछले साल से फिर से Gionee company ने इंडियन मार्केट में कम बैक किया है। और दोस्तों पिछले साल कंपनी ने अपना entry level smartphone Gionee Max को भारतीय बाजार में उतारा था और दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेस रहा। और दोस्तों उसी का ही एक success version Gionee Max Pro को 1 मार्च को भारतीय बाजार में लॉन्च किया गया है, जिसकी सेल दोस्तों 8 मार्च दोपहर 12 बजे flipkart पर होने वाली है। इस स्मार्टफोन में दोस्तों आपको 6000 मेगाहर्ट्ज़ की दमदार बैटरी, ड्यूअल कैमरा सेटअप और दोस्तों एक बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। तो आइए दोस्तों इस स्मार्टफोन के specification के बारे में बात करते हैं और क्या दोस्तों ये स्मार्टफोन हमें खरीदना चाहिए, क्या इस स्मार्टफोन के लिए हमें वेट करनी चाहिए या नहीं, इन सभी बातों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। मैं हूं जिग्नेश, आप देख रहे हो kem cho tech. चलिए शुरू करते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6.52 इंच की water drop style notch display देखने को मिलने वाली है, जो दोस्तों HD resolution के साथ आती है। इस स्मार्टफोन का एस्पेक्ट रेशियो दोस्तों 90.5:9, जबकि दोस्तों स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 84.40%। दोस्तों वेट की बात करें तो इस स्मार्टफोन का वेट थोड़ा ज़्यादा है। इस स्मार्टफोन का वेट है दोस्तों 212 ग्राम, जो कि दोस्तों 190 से 195 ग्राम के बीच होना चाहिए था। इस स्मार्टफोन की थिकनेस की बात करें तो थिकनेस है दोस्तों 10 mm, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा है। इस स्मार्टफोन की थिकनेस होनी चाहिए थी दोस्तों 9 mm। प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में बेहतर परफॉर्मेंस के लिए ऑक्टा कोर का 1.6 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर दिया गया है, जिसमें दोस्तों आप डेली टास्किंग और मल्टीटास्किंग बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। लेकिन अगर दोस्तों आप गेमिंग लवर हो तो ये स्मार्टफोन आपके लिए नहीं है। इसके लिए दोस्तों आपको बेहतर प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन लेना चाहिए। कैमरे की बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है, जिसमें दोस्तों 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। वीडियो कॉलिंग और सेल्फी की बात करें तो दोस्तों फ्रंट साइड आपको 8 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों बात करते हैं बैटरी की। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6000 मेगाहर्ट्ज़ की दमदार बैटरी देखने को मिलने वाली है, जो दोस्तों आपको 34 दिन का स्टैंड बाय, 115 घंटे का म्यूजिक प्लेबैक, 60 घंटे की कॉलिंग और 13 घंटे का मूवी टाइम और साथ ही दोस्तों 12 घंटे का गेमिंग एक्सपीरियंस देने वाली है। इस स्मार्टफोन को कंपनी ने 3 कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च किया है, जिसका पहला कलर है दोस्तों ब्लैक, दूसरा है ब्लू और तीसरा है रेड। रैम और स्टोरेज वेरिएंट की बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को कंपनी ने सिंगल रैम और स्टोरेज वेरिएंट के साथ लॉन्च किया है। यह स्मार्टफोन दोस्तों आपको 3 GB RAM और 32 GB phone storage के साथ देखने को मिलने वाला है, जिसकी स्टोरेज को दोस्तों आप 256 GB तक बढ़ा सकते हैं। प्राइस की बात करें तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको 6999 रुपए के प्राइस सेगमेंट में भारतीय बाजार में देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों बात करते हैं कि ये स्मार्टफोन हमें खरीदना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों ये एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन है। अगर दोस्तों आप फीचर फोन से निकल के स्मार्टफोन में आना चाहते हो तो ये स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट है। लेकिन दोस्तों अगर आप गेमिंग लवर हो तो ये स्मार्टफोन आपके लिए नहीं है। अगर दोस्तों आप सेल्फी एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, आपको सेल्फी लेने का ज़्यादा शौक है, तो भी दोस्तों ये स्मार्टफोन आपके लिए नहीं है। दोस्तों ये एक नॉर्मल यूज़ के लिए स्मार्टफोन बनाया गया है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। अगर दोस्तों आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हो तो भी हमें नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।